यह सीसीटीवी है कि कैसे अपराधी मुजफ्फरपुर के छातापुर चौक के पास एक ज्वेलर्स के यहाँ लूटपाट कर रहे हैं। आप सीसीटीवी को गौर से देखिए कि ब्लू शर्ट पहना हुआ लुटेरा जिसने हेलमेट पहन रखा है, उसके हाथ में पिस्टल है। वो पिस्टल के बल पर जबरन दुकान का सेफ खुलवाता है और उसके बाद सोने के गहने लूट लेता है। बिहार के मुजफ्फरपुर के एक ज्वेलर्स के यहाँ आज दिन दहाड़े अपराधियों ने जो लूट की घटना को अंजाम दिया, यह उसी का सीसीटीवी है। लुटेरों ने ज्वेलर्स से चार लाख रुपए के गहना हथियार के बल पर लूट लिए। इस लूट की सीसीटीवी हम आपको दिखा रहे हैं कि हथियार से लैस तीन की संख्या में आए अपराधियों ने कैसे ज्वेलर्स के स्टाफ को गन पॉइंट पर ले लिया और दुकान की तिजोरी से सोने और चांदी के सारे गहने लेकर चंपत हो गए। लूट के दौरान दो अपराधी दुकान के भीतर लूट को अंजाम दे रहे थे तो वहीं तीसरा लुटेरा दुकान के बाहर गन लेकर पहरेदारी कर रहा था। आप इस सीसीटीवी को देखिए कि बड़े इत्मीनान से लुटेरे दुकान को खंगाल रहे थे और चार लाख की ज्वेलरी लूटकर फरार हो गए। लुटेरे के जाते ही दुकानदार ने शोर मचाया। आपको बता दें कि इस लूट की पूरी वारदात दुकान के मालिक ने सीसीटीवी पर देखा, जब वो अपने घर में थे। उन्होंने सीसीटीवी को अपने मोबाइल पर इंस्टॉल करके रखा हुआ था। उसी में उन्होंने देखा कि उनकी दुकान में लूट हो रही है और उनके स्टाफ को गन पॉइंट पर लेकर लूट की जा रही है। तो उन्होंने तत्काल पड़ोस के दुकान मालिक समेत पुलिस को इस लूट की जानकारी दी। जैसे ही लुटेरे लूट के बाद दुकान से बाहर निकले कि लोगों ने लुटेरों को पकड़ने की कोशिश की, जिसमें दुकान के अंदर लूट कर रहे अपराधी तो भागने में कामयाब हो गए। लूट की पहरेदारी कर रहा लुटेरे को लोगों ने दबोच लिया और उसकी जबरदस्त पिटाई के बाद पुलिस के हैंडओवर कर दिया। मुजफ्फरपुर टाउन थाना क्षेत्र के सरैयागंज छाता बाजार रोड की इस लूट में एक अपराधी की गिरफ्तारी के बाद मौके पर मुजफ्फरपुर के एसएसपी जयंत कांत के साथ इलाके के पुलिस अधिकारी भी पहुँचे। अब पुलिस आरोपित को हिरासत में लेकर उससे पूछताछ कर रही है और फरार दोनों लुटेरों को दबोचने के लिए तैयारी कर रही है। हालाँकि इस घटना के बाद इलाके में दहशत का माहौल बना हुआ है।
लेकिन सीसीटीवी में जिस इत्मीनान से लुटेरे लूट की घटना को अंजाम दे रहे हैं, उससे वो कॉन्फिडेंट थे लुटेरे कि वो पूरी तरह से सुरक्षित हैं। उनको पुलिस का भय नहीं था, इसलिए उन्होंने एक अपराधी को दुकान के बाहर पहरेदारी में लगा रखा था। आप देखिए कि जिस तरह से नीले शर्ट वाला आदमी, रेड शर्ट का जो अपराधी है, दोनों दुकान के अंदर के तमाम ज्वेलरी को डब्बे से निकालकर बैग में रखकर और दुकान से बाहर निकलता है। उसके बाहर निकलते ही दुकान का स्टाफ भी बाहर जाता है और बाहर निकलते ही देखिए ये तीसरा लुटेरा है जो पहरेदारी कर रहा है। और दोनों दुकान के अंदर के लुटेरे के निकलते ही तमाम अपराधी भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसी समय लोगों को पहले से इसकी सूचना थी और लोगों ने एक अपराधी को दबोच लिया। लूट के बाद इस ज्वेलर्स के दुकान के स्टाफ ने दिखाया कि एक-एक जो ऑर्नामेंट्स थे वो सोना के थे, चांदी के थे, वो तमाम लूट लिया गया। ये बड़ी खबर है मुजफ्फरपुर से और इस लूट के पूरी सीसीटीवी हम आपको दिखा रहे हैं कि लूट के बाद दुकान में कितना का नुकसान हुआ है, यह एफआईआर में दर्ज है। लेकिन इस लूट ने मुजफ्फरपुर के व्यापारियों को दहशत में डाल दिया है।
दुकान पे हम अकेले लेबर में थे, दिन रात रहते हैं सर। उसके बाद जो है कि एक से डेढ़ डेढ़ बजे के टाइम में तीन आदमी आया। एक आदमी गोरपचना के नज़दीक खड़ा थे और दो आदमी शीशा वाला गेट खोल के अंदर घुसा। उसके बाद जो है अंदर घुसा तो हम पूछे क्या बात है भैया, हम समझे कि व्यापारी वगैरह भी आते हैं, हेलमेट पहने हुए थे, मुंह तोपे हुए थे। उसके बाद जो है अंदर घुसे और आधे घुसने के बाद जो है हम पे रिवॉल्वर निकाल के तान दिए और उसके बाद एक दो पड़ाका पहले ही मार के हमको कहने की चाबी निकाल। भैया हम स्टाफ आदमी हैं, मेरे पास चाबी कहाँ से आएगा, मालिक के पास चाबी रहता है। तो फिर पाँच सात पड़ाका मार के बोला कि चाबी निकाल, लेट नहीं कर, नहीं तो दाग दूंगा। हम बोले भैया हमको दाग के भी कुछ नहीं कर सकते हैं, लीजिए हमको दाग दीजिए, हम गरीब आदमी हैं, लेबर क्लास के आदमी हैं और हमको आप दाग के भी कुछ नहीं कर पाइएगा, मालिक का अथी है। फिर देखे कि नहीं एकदम तैयार हो गया दागने के लिए, तो अब लास्ट में चाबी खोल रहा है कि दागूं, तो हम चाबी खोल के अलमारी खोल रहे थे, किसी भी तरह चाबी खोज खोज के निकाल रहे थे। तो कह रहा है कौन चीज लेट लगा रहा है, ये दिमाग लगा रहा है। इसको दूसरा आदमी बोल रहा है उसी के साथ जो था कि इसको दागो, इसके पास सब चाबी है, क्या कौन मीन्स है भगवान जाने। उसके बाद जो है यहाँ के ज्वेलरी जो है लिया है। उसके बाद जो सीसी कैमरा में वहाँ मैं मालिक हमको देख लिए, वो फोन कर दिए मन्नू जी बर्तन दुकान, वो आए तो तीनों यहाँ प्रेजेंट में था, निकलते हुए दो आदमी धक्का गेट लॉक था तो लॉक किसी भी तरह खींचा है तो गेट खुल गया है शीशा वाला। उसका तीनों आदमी धक्का मारते हुए निकला है।
सुन लिए हैं हम आते हैं।
हाँ उसके बाद जो है दो आदमी फरार हो गए जो माल लिए हुए थे और उसके एक, एक आदमी जो था उसके साथ है जो काला रंग का वस्त्र पहने हुए है कपड़ा वो जो है उधर आ गया।
का कुछ क्रिमिनल मुजफ्फरपुर में एक शॉप को लूटने की कोशिश कर रहे थे जिसमें जो है वहाँ के लोगों की मुस्तैदी से और पुलिस वहाँ पर पास में मौजूद थी उसमें से एक क्रिमिनल को अरेस्ट कर लिया गया है और आगे की कार्रवाई जारी है।
सर लूट कितने की है सर?
नहीं अभी तक ऐसा कोई बात नहीं है मेरे उनके मालिक से भी बात हुई है है ना वो अभी रिटर्न में दे रहे हैं उसके बाद ही कुछ बात क्लियर
आप अपराधी की संख्या भी सर हथियार वगैरह बरामद की सूचना है।
अभी तक के जो भी है एक क्रिमिनल को अरेस्ट किया गया है और आगे की कार्रवाई जारी है।
बहरहाल मुजफ्फरपुर के सीनियर एसपी जयंतकांत पकड़े गए अपराधी से खुद भी पूछताछ कर रहे हैं और जानकारी ले रहे हैं कि बाकी दो लुटेरे कौन थे। खुलासा के लिए मुजफ्फरपुर से संजीव कुमार की ये खास रिपोर्ट।